नमस्ते friends, Study Today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास 10 के साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, बेस्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, साइंस के बेस्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो एग्जाम में परीक्षा में आपको देखने को मिलेगा। धातु तथा अधातु में रासायनिक गुणों के आधार पर अंतर स्पष्ट करेंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, परीक्षा में आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा, क्योंकि ये क्लास 10 के बेस्ट क्वेश्चन है साइंस के जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो धातु तथा अधातु में रासायनिक गुणों के आधार पर अंतर स्पष्ट करते हैं। एक साइड लिखा गया है धातु और दूसरी साइड में लिखा गया है अधातु। तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। तो चलिए धातु को ध्यान से देखिएगा। धातुएं क्या होती है? विद्युत धनात्मक होती है, याद रखिएगा। धातुएं जो होती है ये विद्युत धनात्मक होती है। जैसे Na प्लस सी ए अर्थात सी ए प्लस प्लस, इसका मतलब क्या है? जैसे एन ए अर्थात सोडियम, सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? याद रखिएगा ये 11 होता है, ठीक है। सोडियम का परमाणु क्रमांक जो होता है ये 11 होता है, अर्थात दो आठ टू एट वन होगा, अर्थात दो आठ एक होगा, दो आठ दस होगा और एक, अर्थात हर कोई अपना अष्टक पूरा करना चाहता है। इसलिए मेटल क्या करेगा, मेटल जो धातुएं होती है ये इलेक्ट्रॉन को दान करता है, अर्थात अपना अष्टक पूरा करने के लिए ये इलेक्ट्रॉन को दान कर देगा, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन को एक इलेक्ट्रॉन को दान कर देगा, इसलिए यहाँ पर प्लस लगा है, अर्थात ये विद्युत धनात्मक होती है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, नेक्स्ट पॉइंट को देखिए, अधातु को ध्यान से देखिएगा। अधातु, अधातुएं विद्युत ऋणात्मक होती है। जैसे क्लोरीन सी एल माइनस यहाँ पर लगा गया है, इसका लगा है, इसका अर्थात chlorine C L, chlorine C L, इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? 17 होता है, अर्थात 17 होता है, याद रखिएगा, ठीक है। इसका परमाणु क्रमांक 17 होता है, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, क्लोरीन को 2 होगा प्रथम कक्षा में, ठीक है, फिर 8 होगा, 10 हो गया, फिर 7। तो हर कोई अपना अष्टक पूरा करना चाहता है, इसलिए ये क्या करेगा, अधातु जो क्लोरीन है ये एक इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा, अर्थात अर्थात एक इलेक्ट्रॉन को ये ग्रहण करेगा, इसलिए यहाँ पर यहाँ पर माइनस का साइन लगा गया है, लगा है, अर्थात क्लोरीन 17 2 8 7 अपना अष्टक पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को एक ग्रहण करेगा, इसलिए माइनस लगा है। तो अधातुएं विद्युत ऋणात्मक होती है। नेक्स्ट पॉइंट को देखिए, नेक्स्ट पॉइंट को ध्यान से देखिएगा।
धातुएं क्षारीय ऑक्साइड बनाती है, याद रखिएगा जो धातुएं होती है ये क्षारीय ऑक्साइड बनाती है, अर्थात जो मेटल होती है ये बेसिक नेचर का होता है, अर्थात क्षारीय प्रकृति का होता है, जो जल में घुलकर क्षार बनाती है। जैसे N A two O plus H two O, तो क्या हो जाएगा, two N A O H, sodium hydroxide हो जाएगा। अर्थात ये जल है, ये एक अधातु है, ये जल में घुलकर क्या करेगा, क्षार बनाती है। एन ए ओ एच एक क्षार होता है, याद रखिएगा, ठीक है। और अधातुओं को देखिए, अधातुएं अम्लीय ऑक्साइड बनाती है। अधातुएं जो होती है ये एसिडिक प्रकृति की होती है, एसिडिक नेचर की होती है। अधातुएं non metal, non metal जैसे हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, आयोडीन हो गया, कार्बन हो गया, ये non metal होती है। तो अधातुएं अम्लीय ऑक्साइड बनाती है जो जल में घुलकर अम्ल बनाती है, जैसे C O two carbon dioxide plus H two O, तो एच टू सी ओ थ्री, अर्थात ये जल में घुलकर अम्ल बनाती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट को देखिए, धातुएं अम्ल से अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाती है। याद रखिएगा जो धातुएं होती है, धातुओं के उदाहरण देखिए, जैसे सोना हो गया, चांदी हो गया, तांबा हो गया, जिंक हो गया, ये सब धातुएं होती है। धातुएं जो होती है ये चमकदार होती है, याद रखिएगा, ठीक है। और अम्ल से अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाती है। देखिए zinc plus H two S O four, ठीक है, ये जो जिंक है ये जिंक एच टू को रिप्लेस कर देगा क्योंकि जिंक अधिक अभिक्रियाशील है, तो जिंक एस ओ फोर हो जाएगा प्लस एच टू एक गैस है, ठीक है, एच टू जो है एक गैस है, ठीक है, हाइड्रोजन, तो zinc plus H two S O four, अर्थात अम्ल से अभिक्रिया कर, धातुएं अम्ल से अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट को देखिए, अधातुएं, अधातुएं अम्ल से अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाती है, जैसे C plus two H two S O four, ठीक है, C O two plus two S O four plus two H two O. Next point को देखिए, धातुएं क्लोरीन से अभिक्रिया कर वैद्युत संयोजक क्लोराइड बनाती है। याद रखिएगा धातुएं जो मेटल होती है ये क्लोरीन से अभिक्रिया कर वैद्युत संयोजक क्लोराइड बनाती है, जैसे टू एन ए अर्थात एन ए सोडियम होती है, सोडियम अर्थात धातु होती है, two N A plus C L two, two N A C L sodium chloride हो गया। नेक्स्ट देखिए अधातु को, अधातुएं क्लोरीन से अभिक्रिया कर सहसंयोजक क्लोराइड बनाती है। याद रखिएगा अधातुएं क्लोरीन से अभिक्रिया कर सहसंयोजक क्लोराइड बनाती है, जैसे H two plus C L two, तो two H C L, H C L क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एसिड होती है, ठीक है, एक शक्तिशाली क्या अम्ल होती है, टू एच सी एल, याद रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बेस्ट क्वेश्चन था साइंस के क्लास 10 के धातु तथा अधातु के बेस्ट क्वेश्चन था, जो एग्जाम में, जो परीक्षा में पूछे जाते हैं, आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।